So hello guys, it's me Ayush और मैं तुम सभी का वेलकम करता हूं चैनल के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लोग एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं Vikings के सीजन 6 के एपिसोड नंबर 10 का। So now without wasting any more time let's get on to the explanation. So episode चालू होता है, हम देखते हैं बियॉन्ड और गुनहिल्ड किंग हेरल्ड की रियासत में आते हैं। किंग हेरल्ड उन दोनों का वेलकम करते हैं एंड फिर कहते हैं कि हम लोगों को प्रिपरेशन करनी होगी और प्रिपरेशन करने के बाद हम लोग श्योरली रूस वालों को हरा देंगे। जिसपे एरिक कहता है कि मैं आपकी रेपुटेशन के बारे में जानता हूँ, मैं जानता हूँ कि आपने कितने सारे बैटल्स जीते हैं, मगर ये चीज़ डिफरेंट होने वाली है, ये बैटल डिफरेंट होने वाला है क्योंकि रूस बहुत ही पावरफुल है। इसके बाद ये सब प्लानिंग करना स्टार्ट करते हैं। बियॉन्ड कहता है कि हम लोगों को मालूम है कि रूस के पास एक बहुत बड़ी आर्मी होगी और बहुत सारी शिप्स होंगी, और क्योंकि king Harald king of all Norway है तो वो किंग हेरल्ड की कैपिटल सिटी को सबसे पहले कैप्चर करना चाहेंगे। तो ऐसी सिचुएशन में सिर्फ यही एक जगह है जहां पर उनकी सारी शिप्स आ सकती हैं। गुनहिल्ड कहती है कि वो सब माउंटेन्स द्वारा पीछे से भी तो अटैक कर सकते हैं। बियॉन्ड कहता है कि हाँ ये सही बात है, जिस वजह से बियॉन्ड वहां पर भी डिफेंसेस और ऑब्स्टिकल्स लगवाने को कहता है। गुनहिल्ड कहती है कि हाँ हम डिफेंसेस और ऑब्स्टिकल्स लगवा तो देंगे, मगर हम फिर भी उनकी पूरी आर्मी को नहीं रोक पाएंगे और उनकी आर्मी का एक बहुत बड़ा वाला पोर्शन इन ऑब्स्टिकल्स को पार करके हमारे तरफ आने लगेगा, तो हम उस आर्मी को कैसे रोकेंगे, क्योंकि बियॉन्ड की आर्मी और किंग हेरल्ड की आर्मी को भी मिला के इतनी बड़ी आर्मी नहीं बन सकती जो कि रूस से लड़ सकती है। एरिक बताता है कि किंग हेरल्ड ने अदर नॉर्वे के किंग्स को चिट्ठियां भेज दी हैं आके उनकी मदद करने के लिए, मगर बियॉन्ड जवाब देता है कि नहीं, उसे नहीं लगता कि बाकी के किंग्स आके किंग हेरल्ड की मदद करेंगे, और एरिक भी एग्री करता है। इसके बाद सीन सिटो के कीव की तरफ जाता है, जहां आइवर हेवित्सर्क से पूछता है कि क्या हेवित्सर्क रेडी है वापस से बियॉन्ड के अगेंस्ट लड़ने के लिए, और हेवित्सर्क बताता है कि हमेशा से ही उसकी लाइफ खराब रही है, उसने अपनी इस बुरी किस्मत के साथ लड़ने की कोशिश करी है मगर कभी भी हरा नहीं पाया है, जिस वजह से अब उसने अपनी इस बुरी किस्मत को एक्सेप्ट कर लिया है और वो अब अपने आप को बस डिस्ट्रॉय ही करना चाहता है। इसके बाद आइवर वहां से चला जाता है। फिर आइवर के रूम में प्रिंसेस काटिया की एक सर्वेंट आके आइवर को प्रिंसेस काटिया के पास ले आती है एंड फिर प्रिंसेस काटिया आइवर को सेड्यूस करने लगती हैं। और यार पर्सनली ये औरत बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग है, क्योंकि अभी तक रिवील नहीं किया गया है कि ये औरत एक्चुअल में फ्रेडिस है या फिर बस उसकी एक हमशक्ल है। एनीवेज आइवर प्रिंसेस काटिया के साथ वो सब करने से मना कर देता है और कहता है कि तुम तो जानती हो ना कि मैं ये सब बस नहीं कर सकता हूँ। और प्रिंसेस काटिया वही फ्रेडिस वाला जवाब देती है कि नहीं नहीं, तुम अपने आप पे विश्वास करो, तुम कर सकते हो। जिसके बाद आइवर प्रिंसेस काटिया के सिल्वर बालों वाला विग उतारता है जो कि प्रिंसेस काटिया ने फ्रेडिस की तरह और दिखने के लिए पहना होता है, और उसके बाद आइवर प्रिंसेस काटिया को किस करने लग जाता है। फिर सीन शिफ्ट होकर किंग हेरल्ड की रियासत की तरफ जाता है, जहां थोरकल अपनी आर्मीज को लेके किंग हेरल्ड और बियॉन्ड की मदद करने के लिए आ चुका होता है। बियॉन्ड उससे पूछता है कि बाकी के राजा रानियां कहाँ हैं जिन्होंने किंग हेरल्ड के लिए वोट किया था, और थोरकल जवाब देता है कि वो लोग आजाद हैं, अगर वो लोग चूज करते हैं नहीं आने के लिए तो वो नहीं आएंगे और हमें ये बात एक्सेप्ट करनी होगी। मगर बियॉन्ड डिसएग्री करता है, वो कहता है कि ये इंपॉर्टेंट है, हमें हमारी कंट्री को बचाना ही होगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है, डिफेंसेस को क्रिएट करने का काम चल रहा होता है और गुनहिल्ड प्रेग्नेंट होने के बावजूद वर्क में मदद करा रही होती है, जिससे कि उसे काफी ज्यादा पेन हो रहा होता है, एरिक उसको ये सब करने से मना भी करता है, मगर गुनहिल्ड नहीं मानती और कहती है कि उसका बच्चा एक वाइकिंग है। इसके बाद सीन हो किंग हैरल्ड के ऊपर जाता है, जो कि बियॉन्ड से कहते हैं कि उनकी आर्मी के लीडर्स उनसे बोल रहे हैं कि हमें दो जगहों पर डिफेंसेस नहीं क्रिएट करना चाहिए, क्योंकि हमारा डिफेंस बहुत ही बड़ा हो जा रहा है और अगर बड़ा हो रहा है तो वो वीक हो रहा है। हम लोगों को बस एक ही जगह पे अपना पूरा डिफेंस बनाना चाहिए। मगर बियॉन्ड कहता है कि रूस वालों के साथ आइवर है और बियॉन्ड बस आइवर की थिंकिंग को प्रिडिक्ट करने की, एंटिसिपेट करने की कोशिश कर रहा है। बियॉन्ड किंग हैरल्ड से पूछता है कि अगर आपके पास कोई बेटर प्लान है तो बताओ, मगर इस बात पे किंग हैरल्ड की बोलती बंद हो जाती है। इसके बाद सीन होता है किंग हैरल्ड इनग्रिड के पास आते हैं और उसे बियॉन्ड के खिलाफ भड़काते हुए कहते हैं कि तुम बियॉन्ड की सेकंड वाइफ हो, बियॉन्ड तुम्हारी इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता। और किंग हैरल्ड कहते हैं कि इनग्रिड को उनसे शादी कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर इनग्रिड ऐसा करती है तो किंग हैरल्ड इनग्रिड को क्वीन ऑफ ऑल नॉर्वे बना देंगे। इनग्रिड बोलती है कि हम अभी अभी मिले हैं और आप चाहते हो कि मैं आपके लिए अपने हस्बैंड को धोखा दे दूं, जिसपे किंग हैरल्ड जवाब देते हैं कि वो चाहते हैं कि इनग्रिड बस इस बारे में थोड़ा सोचे। इसके बाद सीन जीरो के गुनहिल की तरफ जाता है, जिसे कि काम करते करते पेट में दर्द होने लगता है, फिर वो पानी में गिर जाती है और उसका मिसकैरेज हो जाता है। इसके बाद सब लोग वहां पे सैड होते हैं। गुनहिल बियॉन्ड से माफी मांगती है कि वो बियॉन्ड को बच्चा नहीं दे पाई और कहती है कि शायद इनग्रिड उसे बच्चा दे देगी, मगर बियॉन्ड जवाब देता है कि नहीं, उसे गुनहिल्ड का बच्चा चाहिए था। इनग्रिड भी गुनहिल्ड के लिए बहुत ज्यादा सैड होती है और गुनहिल्ड कहती है कि हाँ मुझे मालूम है कि आज का दिन बहुत ही खराब है और हम सभी उदास हैं, मगर फिर भी हमें अपनी प्रिपरेशंस चालू रखनी होगी, क्योंकि अगर हम रूस Vikings द्वारा हार जाते हैं, अगर रूस Vikings हमारी कंट्री को ले लेते हैं तो वो सबसे ज़्यादा डिप्रेसिंग होगा। और इंग्रिड कहती है कि बियॉन्ड ये तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि तुम हमारी कंट्री को बचाओ, क्योंकि तुम हो नॉर्वे के रियल राजा। और ये सारी बातें किंग हैरल्ड सुन रहे होते हैं। इसके बाद सीन के प्रिंसेस काटिया और आइवर के ऊपर जाता है, जो कि एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और प्रिंसेस काटिया आइवर को कहती है कि वो जानती है कि आइवर ने डियर को आज़ाद कराया है, मगर वो ये बात ओलैग को नहीं बताएगी क्योंकि वो ओलैग से प्यार नहीं करती है। फिर आइवर प्रिंसेस काटिया से कहता है कि वो इस बारे में प्रिंसेस काटिया से और बात करेगा, मगर फिलहाल के लिए वो प्रिंसेस काटिया से दूर हो जाता है क्योंकि ओलेग उन दोनों को ऊपर से देख रहा होता है। फिर आइवर हेवित्सर के पास आता है, उससे थोड़ी बहुत बातचीत करता है और इसके बाद सूरज निकलने के साथ उसे मालूम चल जाता है कि अब स्प्रिंग आ चुकी है, यानी कि अब नॉर्वे के ऊपर अटैक होगा। इसके बाद सीन के गुनहिल की तरफ जाता है, जो कि अपने मिसकैरेज हुए बच्चे को एक जगह जाकर दफना रही होती है और उसके लिए रो रही होती है। इसके बाद सीन बियॉन्ड पे जाता है, जो कि एरिक से कह रहा होता है कि सिर्फ तोरकल और नॉर्वे के कुछ राजा रानियों ने ही किंग हैरल्ड के समन्स को, यानी कि उनके बुलावे को एक्सेप्ट किया है और यहाँ आके हमारी मदद कर रहे हैं, मगर ये इनफ नहीं है, जिस वजह से बियॉन्ड एरिक से कहता है कि एरिक बाकी के नॉर्वे के राजा रानियों को चिट्ठियां भेजे, बुलावा भेजे, मगर इस बार किंग हैरल्ड के नाम पे नहीं बल्कि बियॉन्ड के नाम पे कि बियॉन्ड उनको यहाँ हेल्प करने बुला रहा है। और अगर वो बियॉन्ड के साथ मिलकर रूस Vikings को डिफीट करने में बियॉन्ड की मदद नहीं करते हैं तो वो अपनी पूरी कंट्री यानी कि नॉर्वे खो देंगे। फिर किंग हैरल्ड किंग ओलफ से कह रहे होते हैं कि बियॉन्ड इतनी अच्छी शील्ड मेडन गुनहिल्ड से मैरिड है, मगर फिर भी इस बंदे ने दूसरी शादी कर ली। किंग हैरल्ड को समझ नहीं आ रहा कि सारी चीजें बियॉन्ड ही क्यों ले लेता है हमेशा। इसके बाद सीन होता है किंग हैरल्ड इनग्रिड की परमिशन के बिना इनग्रिड को अपने कमरे में लाते हैं, उसके साथ सेक्स करने की कोशिश करने लगते हैं, कहने लगते हैं कि वो उसे क्वीन ऑफ ऑल नॉर्वे बना सकते हैं।
मगर इनग्रिड मना करती है, बियॉन्ड की बातें करने लगती है, जिस वजह से किंग हेरल्ड का दिमाग सटक जाता है और वो इनग्रिड के साथ जबरदस्ती करके उसके साथ सेक्स करने लगते हैं। इसके बाद सीन होता है प्रिंस ओलेग अपनी रूस Vikings की आर्मी को लेके, आइवर को लेके, ईगोर को लेके और हेवित्सर को लेके आ रहे होते हैं और Vikings भी किंग हेरल्ड और बियॉन्ड के साथ अपनी कंट्री को डिफेंड करने के लिए रेडी होते हैं। इसके बाद हमें कुछ समय पहले का सीन दिखाया जाता है जहां आइवर अपनी प्लानिंग कर रहा होता है, अपने प्लान के बारे में प्रिंस ओलेग को बता रहा होता है और कह रहा होता है कि हम लोग किंग हेरल्ड की रियासत की इसी बीच के ऊपर अटैक करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारी सारी शिप्स आ सकती हैं। बियॉन्ड ने ऑब्वियसली एक्सपेक्ट कर रखा होगा कि हम ऐसा ही करेंगे, मगर उसने ये एक्सपेक्ट नहीं किया होगा कि हम लोग रस्सियों से उसके डिफेंसेस को खींच के उसके डिफेंसेस को तोड़ देंगे। इसके बाद सीन होता है बियॉन्ड और आइवर अपने माइंड के थ्रू एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और ये बेसिकली डायरेक्टर ने बस ये सीन हम फैंस के लिए डाला है ताकि हम आइवर और बियॉन्ड को लास्ट बार बात करते देख सकें। आइवर कहता है अब हम दोनों वापस से लड़ने वाले हैं, शायद गॉड्स हम दोनों को ऐसा लड़ता देख इंजॉय करते हैं। बियॉन्ड कहता है कि अगर आइवर तुम क्रिश्चियंस की मदद लेके हमें डिफीट कर देते हो, हमारे गॉड्स को डिफीट कर देते हो, तो तुम हमारे फादर की पूरी लेगेसी तबाह कर दोगे। आइवर बोलता है कि चिंता मत करो बियॉन्ड, हमारे फादर की लेगेसी मेरे साथ सही सलामत है क्योंकि उन्होंने वेसेक्स ले जाने के लिए मुझे चुना था। बियॉन्ड कहता है कि उन्होंने तुम्हें कोई चुना वुना नहीं था, पहले उन्होंने मुझसे पूछा था, फिर सीगर्ड से, फिर हेवित्सर्क से, और जब हम सब ने मना कर दिया था तब उन्होंने तुमसे पूछा था। आइवर कहता है कि ये उन्होंने इसलिए किया था क्योंकि उन्हें मालूम था कि तुम सब उन्हें छोड़ दोगे, उनके साथ नहीं जाओगे। मगर बियॉन्ड इसका जवाब देता है कि ऐसी बात नहीं है, मैं तुम्हें गलत प्रूफ करके दिखाऊंगा। इसके बाद सीन जीरो के बैटलफील्ड की तरफ जाता है जहां रूस वालों ने अटैक करना चालू कर दिया होता है। नीचे की तरफ किंग हेरल्ड अपनी आर्मी को लेकर लड़ रहे होते हैं और ऊपर की तरफ बियॉन्ड अपने आर्चर्स से उन रूस वालों के ऊपर तीरों से अटैक कर रहा होता है। फिर रूस के सोल्जर्स रस्सियों की मदद से Vikings के डिफेंस को तोड़ देते हैं और डिफेंस के टूटने के बाद रूस के सोल्जर्स और अंदर आने लगते हैं। इसके बाद सीन जीरो के इनग्रिड के ऊपर जाता है जिसकी हालत बहुत खराब होती है। वो ओलफ के पास आती है और ओलफ उससे कहता है कि हम सब के लिए रो, हमारी पूरी कंट्री के लिए रो कि हमारी कंट्री की इतनी ज्यादा बर्बादी हो रही है। इसके बाद सीन वापस आइवर के प्लानिंग के ऊपर जाता है जहां ईगोर कहता है कि हम माउंटेन्स पे क्यों नहीं अटैक कर रहे हैं। पहले तो आइवर बोलता है कि हम माउंटेन्स पे इसलिए अटैक नहीं कर सकते क्योंकि माउंटेन्स के द्वारा हम दूसरी तरफ नहीं जा पाएंगे, मगर फिर तुरंत ही आइवर के दिमाग की बत्ती जलती है और वो कहता है कि हम अपनी आधी आर्मी को माउंटेन के साइड से ले जाके माउंटेन्स पे क्लाइंब करके पीछे से बियॉन्ड और किंग हेरल्ड की आर्मी के ऊपर अटैक कर देंगे और इन द मीन टाइम हमारी आधी आर्मी सामने से Vikings से लड़ रही होगी। इसके बाद प्रिंस ओलेग अपनी आधी आर्मी को लेके, आइवर को लेके, ईगोर को लेके और हेवित्सर्क को लेके माउंटेन की तरफ आ रहे होते हैं कि तभी उन लोगों के ऊपर अटैक होना चालू हो जाता है क्योंकि यहाँ पे गुनहिल्ड होती है अपनी आर्मी को लेके और यहाँ पे भी डिफेंसेस होते हैं क्योंकि बियॉन्ड ने ऑलरेडी ये चीज एक्सपेक्ट कर रखी थी। इन लोगों के बीच में एक तगड़ा वाला बैटल चालू हो जाता है। Vikings अच्छे से लड़ रहे होते हैं मगर रूस उनके ऊपर भारी पड़ रहे होते हैं और रूस उनके डिफेंसेस को तोड़ के अंदर भी आ जाते हैं। गुनहिल्ड मिसकैरेज होने के बाद भी बड़ी अच्छी तरीके से लड़ रही होती है। वो इवन आइवर की शिप पे भी आ जाती है और आइवर को मारने जा ही रही होती है कि तभी वहाँ प्रिंस ओलेग आ जाते हैं और फिर अपने आप को ऐसे आउट नंबर्ड देख गुनहिल्ड अपनी जान बचाने के लिए पानी में कूद जाती है। फिर प्रिंस ओलेग और उनकी आर्मी गुनहिल्ड की आर्मी को डिफीट कर देती है एंड डिफीट करने के बाद वो लोग माउंटेन्स के ऊपर क्लाइंब करने लग जाते हैं और आइवर एक लंगड़ा होने के बावजूद माउंटेन्स पे क्लाइंब कर रहा होता है। फिर सीन शिफ्ट की दूसरी तरफ जाता है जहां हम देखते हैं कि बैटल काफी तगड़ा वाला चल रहा होता है। सारे Vikings और सारे रूस वाले सोल्जर्स काफी अच्छी तरीके से लड़ रहे होते हैं। फिर एरिक बहुत बड़े बड़े गोलों में नुकीली चीजें लगा के रूस के सोल्जर्स की तरफ छोड़ देता है। फिर उन गोलों में आग लगा दी जाती है जिससे कि और रूस के सोल्जर्स मरने लगते हैं। फिर हम देखते हैं कि थोरकल बहुत अच्छे से लड़ रहा होता है, मगर बहुत सारे रूस के सोल्जर्स होने की वजह से थोरकल मर जाता है। इसके बाद हमें किंग हेरल्ड दिखाए जाते हैं जो कि अच्छी तरह से लड़ रहे होते हैं, मगर बैटल में बहुत सारी इंजरीज खाने की वजह से वो भी गिर जाते हैं, मगर वो अभी तक मरा नहीं होता है। फिर सीन बियॉन्ड पे जाता है जो कि ऑब्वियसली काफी अच्छी तरीके से लड़ रहा होता है और अपनी पूरी आर्मी को काफी अच्छी तरह से लीड कर रहा होता है। इसके बाद बियॉन्ड देखता है कि दूसरी तरफ से प्रिंस ओलेग की और आर्मी आ रही होती है। फिर हमें एरिक दिखाया जाता है जो कि सबसे रिट्रीट करके भागने को कह रहा होता है। फिर एरिक किंग हेरल्ड को उठने को कहता है, मगर किंग हेरल्ड मना कर देता है और कहता है कि एरिक अपने आप को बचाए, जिसके बाद एरिक किंग हेरल्ड का क्राउन लेके वहां से चला जाता है। फिर हमें बियॉन्ड दिखाया जाता है जो कि अच्छी तरीके से लड़ रहा होता है कि तभी आइवर उसे स्टैब कर देता है जिससे कि बियॉन्ड गिर जाता है और प्रिंस ओलेग जीत के किंग हेरल्ड की रियासत को हासिल कर लेते हैं, जिसके बाद वो सेलिब्रेशन करने लगते हैं। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। सो गाइस बस यही था वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मैं मिलूंगा तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।